सांचोर में बीजेपी प्रत्याशी देवजी पटेल ने पहली सूची में नाम जारी होने के बाद ही चुनावी मोर्चा संभाल लिया है जोरान फंस्ट सांसा देवजी पटेल ने फ़र्शन या न्यूस से एक्स्क्लूसिवली बाचीत करते हुई कहा कि बीजेपी परिवार एक साथ मिलकर एकता से चुनाव लड़कर कॉंग्रेस को हराएंगे और कमल का फोल खिलाएंगे वहीं पोर विधायक जिवाराम चौधरी और पोर प्रत्याशी दानाराम चौधरी की भी नाराजगी की बाचीत कर उसे दूर किया जाएगा और सभी एक जाजम पर बैठेंगे जोरान सांसा देवजी पटेल से ही खास बाचीत के हमारे सेयोगी लुना राम दर्चीर जालोर सांसा देवजी पटेल को भाजबा ने संचोर विधाज सवास से टिकट दे कर परत्यासी बना कर चुनावी मेडान में उतार दिया है सांसे साथ लगातार दोरे पर हैं टिकट मिलने के बाद से ही और समर्थन मिलना भी लगातार शुरू हो चुगा कैसे देखते हैं क्योंकि पहले लगातार तीन बार आप सांसत का चुनाम लड चुकता, ऐसे मैं पहली बार विदान से बार चुनाम लड चुनाम लड रहे हैं, कितनी चुनोतिया मानते हैं? चुनोतिया कुछ भी नहीं है जनताने मूड बना लिया है नरेंद्र मोदी जी के विकास को देखा है मोदी जी ने जो हर गर जल योजना साथी परदानमंत्रि फसल भीमा परदानमंत्रि आवाज परदानमंत्रि किसान सम्माद निदि इसी कई विकास शिल जो योजना हैं वो लोगों के बीच में दी है और जिसके माद्यम से लोगों की जीवन स्तर और जीवन सेली शुद्री है अभी समर्थन भी बहुत मिल रहा है आज खारा चोरा सभी गाउं में जाके हैं सब लोग खुश है और उन सब ने कहा है कि अब की बार हम पार्टी को जीताएंगे और पार्टी के जो पर्तियाशी है वो कमल के फूल को भारी बहुत मत से हम राजस्तान की विदानसवा में बेजेंगे क्या मुद्दे लेकर इस बार जन्ता के भी जाने वाले हैं क्या विदानसवा चुनाओं में इस बार अपने इलाकी की बात करें आपकी विदानसवा जहां से आपको टिकट मिलाएं क्या मुद्दे खास हैं विदानसवा के अंदर आपने देखा होगा कॉंग्रेस का कुशाशन जिसमें किसान परिशान है संचौर के अंदर लॉइन ऑडर की कोई नामो निशान नहीं है चोरों पे अंकुश लगे वैपारी खुशाल रहे वैपारी अपना वैपार आराम से कर सके इन सारी बातों को लेके अम जनता के बीच में संचुर विदान सभा में भाजपा से प्रविदायक जिवाराम चौधरी और दाना राम चौधरी दोनों टिकट की दावेदारी कर रहे थे दोनों की टिकट गट गई जिससे दोनों नाराज भी बताय जा रहे हैं क्या कुछ कोई बाचित आपकी हुई और दूसरा जो टिकट को लेकर दो कन्फिजन सोसल मीडिया पर लगातार वाइरल हो रहे हैं कि संसे सामने टिकट मांगी नहीं थी पाल्टी के वर से दी गई है और दावेदारी वो दोनों नेता कर रहे थे क्या कुछ सच्चा ही क्या है इसमें ऐसा है दानाराम जी और जीवाराम जी की बैठ रहे हम बैठ के इसको सुल जा लेंगे रही बार टिकेट की तो हमर भारती जंता पार्टी में एक सिस्टम है सर्वोच नितु तो हमारा वही ही नकी करता है कि किसे कहां से लड़ाना है और मुझे पूर्ण विश्वास है भाई दाना राम जी और समाने जीवाराम जी और हम सब साथ में मिलके ये चुनाव लड़ेंगे कल जिस तरीके से आपके काफिले के वहनों के सीशे तोड़े गए जो हमले की घटना हुई उसके बाद में रात को बताया जा रहे हैं आपके वास दो बार कोई कॉल आया जिसने दमकी भी दिये जान से मानने की ऐसी घटन मोदी जी के विकास मोडल को राजस्तान में लोग लाने को लेकर त्यार हो चुके हैं और ऐसे में इस विदानसवा चुनाओं में राजस्तान में भाजपा की सरकार बनेगी लोना राम फर्स्ट इंडिया निउज जालोर